Hello students, I am Naveen. स्वागत है आपका मेरे YouTube channel basic maths on tips में। और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ क्लास टेंथ चैप्टर trigonometry से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट सम जो कि सीबीएसई के द्वारा 2018 में पूछा गया था। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए सम में दिया है if four tan theta equal to three, तो हमें इवेलुएट करना है इसे। तो सबसे पहले मैं क्वेश्चन में जो गिवन है मैं वो लिख लेता हूँ कि मुझे यहाँ पर गिवन है four tan theta equal to three. अभी जो फोर है ये मैं अपॉन में ले आता हूँ, तो टेन थीटा की वैल्यू हो जाएगी थ्री अपॉन फोर। अगर मैं इसके दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर दूं तो मैं इसको इस तरह से ले सकता हूं कि tan square theta equal to three upon four का स्क्वायर करेंगे तो आ जाएगा नाइन अपॉन सिक्सटीन। देखिए जैसा कि हम जानते हैं सेक स्क्वायर थीटा जो है वो इक्वल होता है one plus tan square theta के। तो इससे मैं सेक स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकाल सकता हूँ, क्योंकि मुझे टेन स्क्वायर थीटा तो अभी मालूम ही चल चुका है कि जो कि नाइन अपॉन सिक्सटीन है। तो मैं लिख सकता हूँ कि one plus nine upon sixteen. तो इसको मैं सॉल्व कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पर एलसीएम ले लेंगे हम इसका, यहाँ पर आया था सिक्सटीन, वन के टेबल में सिक्सटीन, सिक्सटीन जहाँ पे आएगा तो सिक्सटीन को ऊपर से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन प्लस सिक्सटीन के टेबल में सिक्सटीन वन पे आएगा, वन को ऊपर से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन नाइन जा नाइन। तो इस तरह से यहाँ पर आ जाता है ट्वेंटी फाइव अपॉन सिक्सटीन। इसको ऐड कर लिया तो यानी कि मैं कह सकता हूँ कि सेक स्क्वायर थीटा जो है वो यहाँ पर मुझे मिल चुका है जो कि है ट्वेंटी फाइव अपॉन सिक्सटीन। लेकिन अगर हम क्वेश्चन में देखें तो देखिए यहाँ पर हमें एक तो साइन थीटा चाहिए और कॉस थीटा चाहिए, हमें सेक थीटा की जरूरत तो है ही नहीं। तो हमने सेक थीटा इसलिए निकाला ताकि हम इससे जो है कॉस थीटा को निकाल सकें। तो यहाँ से मैं कॉस स्क्वायर थीटा निकाल सकता हूँ, तो फिर उसका मैं यूज़ कर लूँगा आगे। तो देखिए किस तरह से करेंगे, साइन थीटा की वैल्यू मैं बाद में निकालूंगा, पहले फिलहाल मैं कॉस थीटा को निकालता हूँ कि क्या होगा। उससे पहले मुझे कॉस स्क्वायर थीटा निकालना होगा। देखिए जैसा कि आप जानते हैं कि जो सेक स्क्वायर थीटा होता है वो इक्वल होता है one upon cos square theta के। मीन्स मैं यहाँ लिख सकता हूँ कि यहाँ पर सेक स्क्वायर थीटा जो है one divided by cos square theta के इक्वल है। तो यहाँ पर मैं सेक स्क्वायर थीटा की वैल्यू लिख लेता हूँ ट्वेंटी फाइव अपॉन में सिक्सटीन इक्वल टू वन। अब यहाँ पर हम मल्टीप्लाई कर देंगे, इसके नीचे कुछ नहीं तो वन है, ये रेसिप्रोकल हो जाएगा वन अपॉन में कॉस स्क्वायर थीटा। तो यानी कि इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं कि ट्वेंटी फाइव अपॉन में सिक्सटीन इक्वल है वन अपॉन में कॉस स्क्वायर थीटा के। तो यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर कर हो जाएगा कि twenty five cos square theta equal to sixteen one जा सिक्सटीन। तो इस तरह से कॉस स्क्वायर थीटा निकल आएगा सिक्सटीन अपॉन में ट्वेंटी फाइव। देखिए वैसे मैं आपको यहाँ बता सकता था कि सेक स्क्वायर थीटा जो है मुझे यहाँ मालूम है, तो अगर मुझे कॉस स्क्वायर थीटा निकालना हो तो जस्ट मुझे सेक स्क्वायर थीटा की वैल्यू को रेसिप्रोकल करना चाहिए, ठीक है। लेकिन ये किस तरह से होता है ये मैंने आपको बता दिया है।
अब कॉस स्क्वायर थीटा जो है वो निकल चुका है तो मैं कॉस थीटा निकाल सकता हूँ इससे। तो मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूँ कि कॉस थीटा का होल स्क्वायर इक्वल होगा यहाँ पर फोर अपॉन में फाइव का होल स्क्वायर के, क्योंकि फोर फोर जा सिक्सटीन और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव तो इसी स्क्वायर से स्क्वायर जो है वो कैंसिल हो जाता है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि यहाँ पर कॉस थीटा जो है उसकी वैल्यू हमारे पास आ गई है फोर अपॉन फाइव। तो ऊपर जो मुझे इवेलुएट करने के लिए दिया हुआ था उसमें मुझे कॉस थीटा चाहिए, तो मेरे पास कॉस थीटा आ चुका है। अब मुझे साइन थीटा निकालना होगा। अब देखिए हम जानते हैं कि साइन स्क्वायर थीटा जो है इक्वल होता है one minus cos square theta के, ठीक है, ये हमें मालूम है। तो यहाँ पर हम इस तरह से लिख सकते हैं कि sine square theta equal to one minus cos square theta हमने अभी निकाला था जो कि था सिक्सटीन अपॉन में ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पर इसको सॉल्व कर लेते हैं जिससे कि साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकाला है और उससे हम साइन थीटा की वैल्यू निकाल पाएंगे। तो यहाँ पर दोनों का एलसीएम ट्वेंटी फाइव, वन की टेबल में ट्वेंटी फाइव आएगा, ट्वेंटी फाइव पे ट्वेंटी फाइव को वन से मल्टीप्लाई, ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव माइनस के साइन, ट्वेंटी फाइव की टेबल में ट्वेंटी फाइव वन पे आएगा, वन को सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, और यहाँ पर इन दोनों को लेस करके आ जाता है नाइन अपॉन में ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ साइन स्क्वायर थीटा जो है वो नाइन अपॉन ट्वेंटी फाइव आता है, तो इससे हम साइन थीटा निकाल सकते हैं। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि साइन थीटा का होल स्क्वायर इक्वल होगा थ्री अपॉन फाइव के होल स्क्वायर के, क्योंकि थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। तो यहाँ स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल, तो इस तरह से साइन थीटा की वैल्यू आ जाती है थ्री अपॉन में फाइव। अब मैं वो लिख लेता हूँ जिसकी मुझे वैल्यू निकालनी थी। देखिए क्वेश्चन में हमें इसकी वैल्यू निकालने के लिए कहा गया था, तो अब मुझे जो साइन थीटा और कॉस थीटा की वैल्यू मालूम है वो मैं इसमें पुट करूंगा ताकि मैं इसका आंसर निकाल सकूं। अब देखिए यहाँ पर फोर मल्टीप्लाई साइन थीटा है, तो फोर मल्टीप्लाई साइन थीटा है थ्री अपॉन फाइव, फिर माइनस कॉस थीटा है हमारा फोर अपॉन फाइव जो हमने पहले निकाला था, और प्लस वन, ये ऊपर के लिए हो गया न्यूमरेटर के लिए। डिनोमिनेटर के लिए फोर मल्टीप्लाई साइन थीटा वही थ्री अपॉन फाइव, फिर प्लस, और उसके बाद है यहाँ पर कॉस थीटा यानी कि फोर अपॉन फाइव और माइनस वन। अब देखिए यहाँ पर हम मल्टीप्लाई कराएंगे तो फोर के नीचे कुछ नहीं तो वन, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो यहाँ पर लिखेंगे ट्वेल्व अपॉन फाइव, ठीक है, फिर माइनस फोर अपॉन फाइव, यहाँ प्लस वन, और इसी तरह से यहाँ नीचे है, यहाँ पर भी फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व अपॉन में फाइव प्लस फोर अपॉन में फाइव, फिर माइनस वन। तो सबसे पहले देखिए इनके डिनोमिनेटर सेम है तो हम न्यूमरेटर को माइनस कर सकते हैं, तो ट्वेल्व में से फोर गए तो यहाँ पर बच जाता है एट, एट अपॉन में फाइव प्लस वन, और इसी तरह से यहाँ पर डिनोमिनेटर सेम है तो न्यूमरेटर की ऐड होगी यहाँ पर, तो यहाँ पर ऐड होके हो जाता है सिक्सटीन अपॉन में फाइव माइनस वन। अब मैं यहाँ पर इसको साइड में ग्राफ वर्क कर लेता हूँ।
ठीक है, इसको सॉल्व करने के लिए तो eight upon five plus one, इसके नीचे कुछ नहीं तो वन, तो डिनोमिनेटर का एलसीएम लेंगे तो आएगा फाइव, फाइव के टेबल में फाइव जो है वो वन पे आएगा, वन को ऊपर से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन एट जा एट प्लस वन के टेबल में फाइव जो है फाइव पे आएगा, फाइव को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर फाइव, तो इस तरह से आ जाता है यहाँ पर थर्टीन अपॉन में फाइव। इसको सॉल्व करके तो थर्टीन अपॉन में फाइव जो है वो इसका आंसर आ जाता है। यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि थर्टीन अपॉन में फाइव। अब यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे तो मैं यहीं पर इसको सॉल्व कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर सिक्सटीन अपॉन फाइव में से मुझे वन को माइनस करना है, तो इसके नीचे कुछ नहीं तो वन लगाएंगे और दोनों का एलसीएम फाइव, फाइव के टेबल में फाइव वन पे आएगा, वन को ऊपर से मल्टीप्लाई करेंगे, वन सिक्सटीन जा सिक्सटीन माइनस वन के टेबल में फाइव फाइव पे आएगा, फाइव को ऊपर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा फाइव, तो सिक्सटीन में से फाइव गए तो यहाँ बच जाता है इलेवन, इलेवन अपॉन में फाइव। इस तरह से यहाँ पर आ जाता है इलेवन अपॉन फाइव। तो देखिए हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं कि थर्टीन अपॉन में फाइव डिवाइड बाय इलेवन अपॉन में फाइव। तो इस केस में हम क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे डिवाइड वाले साइन को, और ये वाला जो है रेसिप्रोकल करेंगे, तो फाइव ऊपर चला गया, इलेवन नीचे, तो फाइव से फाइव ये कैंसिल, तो इस तरह से यहाँ पर ये वन जा आ गया, तो थर्टीन वन जा थर्टीन और वन इंटू इलेवन हो गया इलेवन, तो थर्टीन अपॉन इलेवन जो है वो उसका आंसर आ जाता है जो हमसे पूछा था क्वेश्चन में। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये सम समझ में आया होगा। इसी तरह के बहुत से सम क्लास नाइन्थ के लिए पहले से अपलोड है, आप उन्हें देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए सम के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।